नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ दही पोहा। ये खाने में बहुत मज़ेदार लगता है, बनाने में भी खूब आसान है। जब भी आपका कुछ ज़्यादा खाने का मन नहीं कर रहा है तो आप ये बना सकते हैं। और अगर आप सुबह के नाश्ते में पोहा लेना पसंद करते हैं पर वो तड़के वाले पोहा खाकर भी थोड़ा सा मन भर गया है, तब भी आप ये बना सकते हैं। हेल्दी है और टेस्टी है। दो कप मैंने पोहा ले लिए, इसके एक बाउल के अंदर डाल दिए हैं और इसे इसके अंदर ना हम दो गिलास पानी डाल देंगे। एक से दो मिनट तक इसे हम ऐसे ही रखेंगे। दो मिनट के बाद ना इसे हमें छन्नी में निकाल लेना है इस तरह से। देखिए दो मिनट ही रखना पानी के अंदर, ज़्यादा नहीं। और इसे एक छन्नी को देखिए एक बाउल के ऊपर रख देना ऐसे ही। और यहाँ पर मैंने ले लिया है तीन कप दही। दो कप पोहा के अंदर तीन कप दही डालेंगे। ये घर की जमाई दही है, आप मार्केट की भी ले सकते हैं। ज़्यादा खट्टी नहीं होनी चाहिए, एकदम ताज़ी ताज़ी लेना। अब ये पोहा देखिए हम एक बाउल में डाल देंगे। इसमें मैं डाल रही हूँ स्वाद के अनुसार नमक और जो हमने दही को थोड़ा सा फेंट के रखा था ना वो इसके अंदर डाल देंगे। अब एक तड़का तैयार करेंगे। गैस को ऑन करके एक छोटा सा पैन रख दें या तड़का पैन। इसमें आपको डाल देना है एक चम्मच तेल, इसमें डालनी है आधी चम्मच राई, चुटकी भर हींग और दो चम्मच भरकर कच्ची मूंगफली। मुझे खाने में अच्छी लगती है, अगर आप चाहे तो थोड़ी कम भी डाल सकते हैं। आधी छोटी चम्मच इसके अंदर हम डालेंगे सफ़ेद उड़द दाल, एक सूखी लाल मिर्च, पाँच से छः कड़ी पत्ते और दो बारीक कटी हरी मिर्ची। अच्छे से भूनना है इन सभी को। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ इस तरह से हो जाए ना तड़का, देख सकते हैं मूंगफली भी अच्छे से भून गई। तो ये तड़के को हम ये पोहा दही के अंदर डाल देंगे और बस इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो ये बढ़िया से बनकर तैयार है दही पोहा। मैं हमेशा ही ये जो कच्ची मूंगफली है वो ज़्यादा डालती हूँ क्योंकि इसका क्रंच बहुत अच्छा आता है, पर आप चाहे तो कम भी डाल सकते हैं, जितना आपको अच्छा लगे। और इसमें तीखापन हरी मिर्ची से आ जाएगा, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करना। झटपट से भी बन जाती है, हेल्दी भी है, टेस्टी भी है और अगर वेट लॉस कर रहे हैं तब भी आप इसे ले सकते हैं और ऐसे भी ले सकते हैं। तो ट्राई करना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.